शिवरात्रि हिंदू परंपरा का एक बहुत बड़ा पर्व है। इसे फाल्गुन कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी को मनाया जाता है। माना जाता है कि इस दिन शिव जी का प्राकट्य हुआ था। इसके अलावा शिव जी का विवाह भी इसी दिन माना जाता है। इस दिन महादेव की उपासना से व्यक्ति को जीवन में संपूर्ण सुख प्राप्ति होती है। इस दिन व्रत, उपवास, मंत्र जाप तथा रात्रि जागरण का विशेष महत्व है। किसी समय भारतीय संस्कृति में एक वर्ष में 365 त्यौहार हुआ करते थे। दूसरे शब्दों में कहे तो वे साल के प्रतिदिन कोई ना कोई उत्सव मनाने का बहाना खोजते थे। ये 365 त्यौहार विविध कारणों तथा जीवनों के विविध उद्देश्यों से जुड़े थे। इन्हें विविध ऐतिहासिक घटनाओं, विजयश्री तथा जीवन की कुछ अवस्थाओं जैसे फसल की बुआई, रोपाई और कटाई आदि से जोड़ा गया था। हर अवस्था, हर परिस्थिति और हमारे के लिए हमारे पास एक त्यौहार था, परंतु महाशिवरात्रि का विशेष महत्व है। हर चंद्रमास का 14वां दिन अथवा अमावस्या से पूर्व का एक दिन शिवरात्रि के नाम से जाना जाता है। एक कैलेंडर वर्ष में आने वाली सभी शिवरात्रियों में से महाशिवरात्रि का सर्वाधिक विशेष महत्व है,
शिवरात्रि का व्रत रखे जो तीनों पहर जो पूजे इनको, शिवरात्रि का व्रत रखे जो तीनों पहर जो पूजे इनको, शुभ आशीष ये देते उसको, शुभ आशीष ये देते उसको।
जो फरवरी मार्च माह में आती है। इस रात ग्रह का उत्तरी गोलार्ध इस प्रकार अवस्थित होता है कि मनुष्य भीतर ऊर्जा का प्राकृतिक रूप से ऊपर की ओर जाती है। यह एक ऐसा दिन है जब प्रकृति मनुष्य को उसके आध्यात्मिक शिखर तक जाने में मदद करती है। इस समय का उपयोग करने के लिए इस परंपरा में हम एक उत्सव मनाते हैं जो पूरी रात चलता है। पूरी रात मनाए जाने वाले इस उत्सव में इस बात का विशेष ध्यान रखा जाता है कि ऊर्जाओं में प्राकृतिक प्रवाह को उमड़ने का पूरा अवसर मिले। आप अपनी रीढ़ की हड्डी को सीधा रखते हुए निरंतर जागते रहते हैं। महाशिवरात्रि आध्यात्मिक पथ पर चलने वाले साधकों के लिए बहुत महत्व रखती है। यह उनके लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है जो परिवार परिस्थितियों में और संसार की महत्वाकांक्षाओं में मग्न है। पारिवारिक परिस्थितियों में मग्न लोग महाशिवरात्रि को शिव के विवाह के उत्सव की तरह मनाते हैं।
सांसारिक महत्वाकांक्षाओं में मग्न लोग महाशिवरात्रि को शिव के द्वार अपने शत्रुओं पर विजय पाने के दिवस के रूप में भी मनाते हैं, परंतु साधकों के लिए यह वह दिन है जिसे दिन वो कैलाश पर्वत के साथ एकात्म हो गए थे। वे एक पर्वत के भांति स्थिर व निश्चल हो गए थे। यौगिक परंपराओं में शिव को किसी देवता की तरह नहीं पूजा जाता, उन्हें आदि गुरु माना जाता है। पहले गुरु जिनसे ज्ञान उपजा। ध्यान की अनेक सहस्राब्दियों के पश्चात एक दिन वे पूर्ण रूप से स्थिर हो गए। वह दिन महाशिवरात्रि का था। उनके भीतर की सारी गतिविधियां शांत हुई और वे पूरी तरह से स्थिर हुए। इसलिए साधक महाशिवरात्रि को स्थिरता की रात्रि के रूप में मनाते हैं। इसके पीछे की कथाओं को छोड़ दे तो यौगिक परंपराओं में इस दिन का विशेष महत्व है। इसीलिए भी है क्योंकि इसमें आध्यात्मिक साधक की बहुत सी संभावनाएं मौजूद होती है। आधुनिक विज्ञान अनेक चरणों से होते हुए आज उस बिंदु पर आ गया है जहां उन्होंने आपको प्रमाण दे दिया है कि आप जिसे भी जीवन के रूप में जानते हैं, पदार्थ और उत्सव के रूप में जानते हैं, जिसे आप ब्रह्मांड और तारामंडल के रूप में जानते हैं, वह सब केवल एक ऊर्जा है जो स्वयं को लाखों करोड़ों रुपए में प्रकट करती है। यह वैज्ञानिक तथ्य प्रत्येक योगी के लिए एक अनुभव से उपजा सत्य है। योगी शब्द से तात्पर्य उस व्यक्ति से है जिसने अस्तित्व की एकात्मता को जान लिया है। जब मैं कहता हूँ योग तो मैं किसी विशेष अभ्यास या तंत्र की बात नहीं कर रहा। इस असीम विस्तार को तथा अस्तित्व में एकात्म भाव को जानने की चाह योग है। महाशिवरात्रि की रात व्यक्ति को उसी का अनुभव पाने का अवसर देती है। शिवरात्रि माह का सबसे अंधकार पूर्ण दिवस होता है। प्रत्येक महाशिवरात्रि को उत्सव तथा महाशिवरात्रि का उत्सव मनाने ऐसा लगता है मानो हम अंधकार का उत्सव मना रहे हो। कोई तर्कशील मन अंधकार को नकारते हुए प्रकाश को सहज भाव से चुनना चाहेगा, परंतु शिव का शाब्दिक अर्थ तो यही है, जो नहीं है, जो है वह अस्तित्व है और सृजन है। जो नहीं है वह शिव है। जो नहीं है उसका अर्थ है अगर आप अपनी आंखों खोलकर आसपास देखें और आपके पास सूक्ष्म दृष्टि तो आप बहुत सारी रचना देख सकेंगे। अगर आपकी दृष्टि केवल विशाल वस्तुओं पर जाती है तो आप देखेंगे कि विशालतम शून्य ही अस्तित्व की सबसे बड़ी उपस्थिति है। कुछ ऐसे बिंदु जिन्हें हम आकाशगंगा कहते हैं, वे तो दिखाई देंगे, परंतु उन्हें थामे रहने वाली विशाल शून्यता तभी लोगों को दिखाई नहीं देती। इस विस्तार, इस असीम रिक्तता को ही शिव कहा जाता है। वर्तमान में आधुनिक विज्ञान ने भी साबित कर दिया है कि सब कुछ शून्य से ही उपजा है और शून्य में ही विलीन हो जाता है। इस संदर्भ में शिव यानी विशाल रिक्तता या शून्य को ही महादेव के रूप में जाना जाता है।
इस ग्रह के प्रत्येक धर्म एवं संस्कृति में सदा दिव्यता की सर्वव्यापी प्रकृति की बात की जाती है। यदि हम इसे देखते तो एक मात्र ऐसी चीज है जो सही मायने में सर्वव्यापी हो सकती है। ऐसी वस्तु जो हर स्थान पर उपस्थित हो सकती है वह केवल अंधकार, शून्यता या रिक्तता ही है। सामान्यतः सब लोग अपना कल्याण चाहते हैं तो हम उस दिव्य को प्रकाश के रूप में दर्शाते हैं। जब लोग अपने कल्याण से ऊपर उठकर अपने जीवन से भरे परे जाने पर विलीन होने पर ध्यान देते हैं और उनकी उपासना और साधना का उद्देश्य विलयन ही हो, तो हम सदा उनके लिए दिव्यता को अंधकार के रूप में परिभाषित करते हैं। दर्शकों, महाशिवरात्रि एक अवसर और संभावना है जब आप स्वयं को हर मनुष्य के भीतर बसी असीम रिक्तता के अनुभव से जोड़ सकते हैं, जो कि सारे सृजन का स्रोत है। एक ओर शिव संहारक है और दूसरी ओर वे सबसे अधिक करुणामयी भी है। वे बहुत ही उदारदाता है। आप सभी को महाशिवरात्रि को मंगलमय अनुभव मिले, यही शुभकामना। हैप्पी महाशिवरात्रि।